सरस्वती नदी वह नदी जो विलुप्त हो चुकी है प्राचीन ग्रंथों में जिसका जिक्र है और विज्ञान भी जिसका असितत्त स्विकार करता है रिगवेद में कहा गया है कि सरस्वती नदी यमना और सतलज के बीच पूर्व से पस्चिम की तरफ बहती थी मतलब पंजाब, राजस्तान, गुजरात से होकर अरब सागर में मिलती थी हम इस सरस्वती नदी पर चर्चा नहीं करेंगे हम उत्तरा खंड की उस सरस्वती नदी से आपका परिचय कराएंगे जिसका आप आज भी दीदार कर सकते हैं उसके कोलाहल को सुन सकते हैं और उसके निर्मल जल से अपनी प्यास बुझा सकते हैं तो फिर देर किस बात की जानते हैं इस सरस्वती नदी के बारे में उम्मीद है कि आपने अपना यहाप्रिया चैनल घसेरी सब्सक्राइब कर लिया होगा सब्सक्राइब कीजिए घसेरी चैनल को और बेल आइकन दवाईए नए वीडियो देखने के लिए आपने माना गाउं के बारे में सुना होगा वही गाउं जिसे भारत का आखरी गाउं कहा जाता है इसी गाउं के पास में बहती है सरस्वती नदी अपने दर्शन देकर अलक नंदा में समा जाती है सरस्वती नदी पौराणिक कथाओं के अनुसार सरस्वती नदी अलक नंदा में समाती नहीं बलकि विलुप्त हो जाती है और फिर प्रियाग में जाकर गंगा और यमना से मिलती है सरस्वती नदी विलुप्त क्यों हो गई? इसको लेकर दो कथाएं है आईए इन कथाओं को भी सुन लेते है माना गाओं के पास सरस्वती नदी पर पत्थर से बना पुल है इसे भीम पुल कहते है कहा जाता है कि जब पांडव स्वरगा रोहिनी के लिए आगे बढ़ रहे थे तो द्रौपदी सरस्वती नदी को पार नहीं कर पाई पांडवों ने इसके बाद सरस्वती से रास्ता देने का आग्रह किया लेकिन सरस्वती नहीं मानी पांडवों में सबसे बलशाली भीम ने तब दो बड़े पत्थर लुड़का कर पुल बना दिया था कहते हैं कि भीमने क्रोध में अपनी गदा जोर से सरस्वती नदी पर मारी थी जिस से वह विलुप्त हो गई यहाँ नदी थोड़ा आगे बढ़ कर जब अलक नंदा में मिलती है तो वहाँ पर ऐसा आभास होता है जैसे कि यहाँ विलुप्त हो रही हो सरस्वती नदी के विलुप्त होने के पीछे एक और कहानी है पौराणिक कथाओं के अनुसार व्यास ने सरस्वती नदी के करीव इस्तित गुफा में महा भारत का स्रिजन किया था व्यास के आग्रह पर भगवान ब्रह्मा ने भगवान गणेश को महा भारत लिखने का काम सौपा था गणेश जब महा भारत लिख रहे थे तो सरस्वती पड़ा शोर करते हुए बैह रही थी गणेश जी ने उससे शोर कम करने को कहा लेकिन सरस्वती नहीं मानी इससे क्लोधित होकर गणेश ने सरस्वती को विलुप्त होने का सराप दे दिया था ये तो थी सरस्वती के विलुप्त होने की पौराणिक कहानिया सरस्वती नदी का उद्गम मिस्तल देवताल है और माना में भीमपुल के पास यह पूरी गर्जना के साथ बहती है भीमपुल में संभल कर चलें तो बेहतर है सरस्वती नदी के तट पर ही सरस्वती का मंदिर और दो दुकाने हैं इन पर लगे बोर्ड पर बड़े बड़े अक्सरों में लिखा भी गया है हिंदुस्तान की अंतिम दुकान यहां से आप सरस्वती नदी का जल भी अपने साथ लेकर जा सकते हैं नदी के दूसरे चोर यानी माना गाउं वाले चोर पर बरफानी बाबा भी बढ़ते हैं पूरी तरह राक से सने बाबा यहीं पर पास से आप चटानों से निकलते शीतल जल को अपनी बोतलों में भर कर जरूर ले जाएं स्वास्त के लिए सर्वोत्तम है हजल अब आप यहाँ भी पूछेंगे कि सरस्वती नदी का दीदार करने के लिए कैसे पहुँचें जब बद्रीनात के कपाट खुले होते हैं तब आप सरस्वती नदी के भी दर्शन कर सकते हैं भगवान बद्रीनात के दर्शन करिये और फिर माना गाओं की सहर पर निकल जाईए बद्रीनात से तीन किलोमीटर दूर है माना गाओं माना गाओं के बीच से होकर ही रास्ता भीमपुल और आगे बसुधारा और सतोपंथ तक गया है सरस्वती नदी को अपनी आँखों के सामने साक्षात देखने के लिए सबसे उपयुक्त समय मई और जून है यही वह समय है जबकि अधिकतर लोग भगवान बद्रीनात के दर्शन करने के लिए जाते है तो कैसे लगी आपको सरस्वती नदी की कहानी जरूर बताएं और शेयर भी करें आप सभी को प्यार भरा नमस्कार